नमस्कार आज कता सकी में सुनिये मुन्शी प्रेमचंजी की लिखी कहानी धूखा सती कुंड में खिले हुए कमल वसंत के धीमे धीमे जोकों से लहरा रहे थे और प्रातक काल की मंद मंद सुनहरी किर्णे उनसे मिल मिलकर मुस्कुराती थी राजकुमारी प्रभाकुंड के किनारे अरी भरी घास पर खड़ी सुन्दर पक्षियों का कल्रव सुन रही थी उसका कन कवर्ण तन इन्ही फूलों की भाती दमक रहा था मानो प्रभात की साक्षात सौम में मुर्ती है जो भगवान अंशुमाली के किरण करों द्वारा निर्मित हुई थी प्रभा ने मौल सीरी के व्रिक्ष पर बैठी हुई एक श्यामा की और देख कर कहा मेरा जी चाहता है कि मैं भी एक चिडिया होती उसकी सहेली उमा ने मुस्कुरा कर पूछा क्यूं प्रभा ने कुंड की और ताक्ते हुए उत्तर दिया ब्रिक्ष की हरी भरी डालियों पर बैठी हुई सचहाती मेरे कल्रव से सारा बाग गुंज उड़ता उमा ने छेड़ कर कहा नौगड की रानी ऐसे कितने ही पक्षियों का गाना जब चाहे सुन सकती है प्रभा ने संकुचित होकर कहा मुझे नौगड की रानी बनने की अभिलाशा नहीं है मेरे लिए किसी नदी का सूनसान किनारा चाहिए एक वेना और ऐसी ही सुन्दर सुहावनी पक्षियों के संगीत की मधुर्ध्वनी में मेरे लिए सारे संसार का एश्वर्य भरा हुआ है प्रभा का संगीत पर अपरिमित प्रेम था वह बहुदा ऐसे ही सुक्स्वप्न देखा करती थी उमा उत्तर देना ही चाहती थी कीतने में बाहर से किसी के गाने की आवाज आई कर गए थोड़े दिन की प्रीति प्रभा ने एक आग्रमन होकर सुना और अधीर होकर कहा बहन इस वानी में जादू है मुझसे अब बिना सुने नहीं रहा जाता इसे भीतर बुला लाओ उस पर भी गीत का जादू असर कर रहा था वह बोली निसन देव ऐसा राग मैंने आज तक नहीं सुना खिडकी खोल कर बुलाती हूं पोड़ी देर में राग्या भीतर आया सुन्दर सजीले बदन का नौजवान था नंगे पैर नंगे सिर कंधे पर एक म्रिक चर्म शरीड पर एक गेरुआ वस्त हाथों में एक सितार मुखार विंद से तेज छिटक रहा था उसने दबी हुई द्रिष्टी से दोनो पुमलांगी रम्नियों को देखा और सिर जुका कर बैठ गया प्रभा ने जिजकती हुई आखों से देखा और द्रिष्टी नीचे कर ली उमा ने कहा योगी जी हमारे बड़े भाग्य थे कि आपके दर्शन हुए हमको भी कोई पद सुना कर कृतार्थ कीजिए योगी ने सिर जुका कर उत्तर दिया हम योगी लोग नारायन का भजन करते हैं ऐसे ऐसे दर्वारों में हम भला क्यागा सकते हैं पर आपकी इच्छा है तो सुनिए कर गय थोड़े दिन की प्रीती कहा वह प्रीती कहा यह बिछरन कहा मधुवन की रीती कर गय थोड़े दिन की प्रीती योगी का रसीला करुण स्वर। सितार का सुमधुर निनाद। उस पर गीत का माधुर्य प्रभा को बेसुत किये देता था। इसका रसग्य स्वभाव और उसका मधुर रसीला गान अपुर्व सैयोग था। जिस भाती सितार की ध्वनी गगन मंडल में प्रतिध्वनी थो रही थी। उस भाती प्रभा के हिर्दय में लहरों की हिलोरे उट रही थी। वे भावनाएं जो अब तक शान्त थी जाक पड़ी। हिर्दय सुक्स अपन देखने लगा। सतिकुंड के कमल तिलिस्न की परियां बन बन कर मट राते हुए भारों से करजोड सजल नयन हो कहते थे। कर गय थोड़े दिन की प्रीती। सुर्ख और हरी पत्यों से लदी हुई डालियां सिर जुकाए चचहाते हुए पक्षियों से रो रोकर कहती थी। कर गय थोड़े दिन की प्रीती। और राजकुमारी प्रभा का हिर्दय भी सितार की मस्तानी तान के साथ हूंजता था। कर गय थोड़े दिन की प्रीती। प्रभा बगहौली के राव देवी चंद की इकलोती कन्यात। राव पुराने विचारों के रईस, क्रिश्न की उपासना में लवलेन रहते थे, इसले इनके दर्बार में दूर-दूर के कलावंत और गवईये आया करते और इनाम एक राम पाते थे, राव साहब को गानू से प्रेम था, वे स्वैम भी स्विध्या में निपूर थे, यदि पी अब व्रिध्धा वस्था के कारण यहां शक्ती निशेश हो चली थी, पर फिर भी विध्या के गूर तत्तों के पूर्ण जानकार थे, प्रभा बालिकाल से ही इनकी सहबतों में बैठने लगी, कुछ तो पुरुजन का संसकार और कुछ राद दिन गानी की ही उने, उसे भी इस फन में अनुरक कर दिया था, इस समय उसके सौंदर्य की खूप चर्चा थी, राव साहब ने नौगड के नवियुवक और सुशील राजा हरिश्चंद्र से, उसकी शादी तजवीज की थी, उभह पक्ष में तैयारियां हो रही थी, राजा हरिश्चंद मेयो कॉलेज अजमेर के विद्यार और नई रोश्णी के भक्त थी, उनकी आकांचा थी कि उन्हें एक बार राजकुमारी प्रभा से साक्षतकार होने और प्रेमा लाप करने का उसर दिया जाए, किन्तु राव साहब इस प्रथा को दूशे समझते थी, प्रभा राजा हरि इस चंद के नवीन विचारों की चर्चा सुनकर, इस संबंध में बहुत संतोष्ट न थी, पर जब से उसने इस प्रेम में युवा योगी का गाना सुना था, तब से तो वह उसी के ध्यान में डूबी रहती, उमा उसकी सहेली थी, इन दोनों के बीच कोई परदाना था, परन्तु इस भेद को प्रभा ने उससे भी गुप्त रखा, उमा उसके स्वभाव से परिचित ताड़ गई, परन्तु उसने उपदेश करके इस अगनी को भढ़काना उचितना समझा, उसने सोचा कि थोड़े दिनों में ये अगनी आप से आप शान्त हो जाएगी, ऐसी दालसाओं का अंत प्राया इसी तरह हो जाया करता है, किन्तो उसका अनुमान गलत सिद्धुआ, योगी कीवा मोहिनी मुर्ती कभी प्रभा की आखों से न उतरती, उसका मधुर राख प्रतिछड उसके गानों में गुजा करता, उसे कुंड के किनारे वस दिल जुकाए सार प्रती देखती, कभी कभी उसे ऐसा आभास होता, कि बाहर से यह आवाज आ रही है, वह चौक पढ़ती और त्रिशना से प्रेरी थोकर वाटिका की चार दिवारी तक जाती, और वहां से निराश होकर लोटाती, फिर आप ही विचार करती, यह मेरी क्या दशा है, मुझे य क्या हो गया है, मैं हिंदू कन्या हूँ, माता पिता जिसे सौब ने, उसकी दासी बनकर रहना धर मैं, मुझे तन मन से उसकी सेवा करनी चाहिए, इसे अन्य पुरुष का ध्यान तक मन में लाना, मेरे लिए पाप है, तो, या कलुशित रिदय लेकर मैं किस मुझ से पती के पास जाऊंगी, इन कामों से क्यों कर रणय की बाते सुन सकूंगी, जो मेरे लिए व्यंग से भी अधिक गर्ण कटू होगी, इन पापी नेत्रों से वह प्यारी प्यारी चित्वन कैसे देख सकूंगी, जो मेरे लिए वज्र से भी हिर्दय भेदी होगी, इस गले में वे म रिदुल प्रेम बाहु पढ़ेंगे, जो लोह दंड से भी अधिक भारी और कठोर होंगे, प्यारे तुम मेरे हिर्दय मंदिर से निकल जाओ, या इस थान तुम्हारे योग्य नहीं, मेरा वशोता, तो तुम्हें हिर्दय की सेज पर सुलाती, परंतु मैं धर्म की रस्यों स बंधियों, इस तरह एक महीना बीद क्या, ब्याह के दिन निकट आते जाते थे, और प्रभा का कमल सा मुख कुम लाया जाता था, कभी-कभी विरह वेदना एवं विचार विपलव से व्याकुल होकर, उसका चित्त चाहता कि सती कुंड की गोद में शान्ती लूँ, भागनी को, उन्होंने किस लाट प्यार से पाला है, मैं ही उनके जीवन का आधार और अंतकाल की आशा हूँ, नहीं यू प्राण देकर उनकी आशाओं की हत्या न करूंगे, मेरे हिर्दय पर चाहे जो बीते, उन्हें न कुढ़ाऊंगे, प्रभा का एक योगी, गवईये के पीछे उन्मत हो जाना, कुछ रोभा नहीं देता, योगी का गान तान से इनके गानों से भी अधिक मनुहर क्यों नहों, पर एक राजकुमारी का उसके हाथों बिग जाना, रिदय की दुरबलता प्रकट करता है, राव साहब के दरवार में विद्या की, शौरिकी और व राजित थे, और उन्ही पर प्रसंशा के बहुमोले रत्न लुटाए जाते थे, प्रभा ने प्रारंभी से इसी जलवायू का सेवन किया था, और उस पर इनका गाढ़ा रंग चड़ गया था, ऐसी अवस्था में उसकी गान लिपसा ने यदि भीशन रूप धारन कर लिया तो आश्चरी ही क्या है? के बनाने में शिल्प विशारदों ने अपुर्व कोशल का परिचय दिया था, श्रिंगार चतुराओं ने दुलहिन को खूप सवारा, रसीले राजा साहब अध्रामरित के लिए व्रिहल हो रहे थे, अंता पुर में गय, प्रभा ने हाथ चोड़ कर, सिर जुका कर उनका भिवादन किया, उसकी आखों से आसो की नदी बह रही थी, पती ने प्रेम के मद में मत्थो कर घोंगट हटा दिया, दीपक था पर बुझा हूँ, फूल था पर मुर्चाया हूँ, दूसरे दिन से राजा साहब की यहदशा हुई, कि भौरे की तरव प्रती छण, इस फू दूखचंद्र, आमोद का सुहावना कुझ, बस प्रेम मद में राजा साहब बिलकुल मत्वाले हो गए थी, उन्हीं क्या मालूम था कि दूद में मक्ही है, यह असंभव था कि राजा साहब के हिर्दय हारी और सरस्विवहार का, जिसमें अनुराग भरा हुआ था, प्रभ प्रामन में बहुत लज्जित होती, वह अपने को इस निर्मल और विशुद्ध प्रेम के योग्यना पाती थी, इस पवित्र प्रेम के बदले में उसे अपने कृतिम, रंगे हुए भाव प्रकट करते हुए मानसिक गश्ट होता था, जब तक राजा साहब उसके साथ रहत वह उनके गले लथा की भाते लिप्टी हुए धंटो प्रेम की बाते किया करती, वह उनके साथ सुमन बाटिका में चुहल करती, उनके लिए फूलों का हार गूंट थी, और उनके गले में हार डाल कर कहती, प्यारे देखना, ये फूल मुर्जान अचाएं, इन्हे सदा ता जाती, तो वही मीठा मीठा उलाहना देती, उन्हें निर्दय तथा निष्ठुर कहती, उनके सामने वह स्वयम हस्ती, उसकी आखे हस्ती, और आखों का काजल भी हस्ता था, इन्तु उफ। जब वह अकेली होती उसका चंचल चित, उड़कर उसी कुंड के तट पर जाप प असकुराती और नजाकत से लचकती हुई आप पहुशती, तब रसीले योगी की मोहिनी छवी, आखों में आ बैठती, और सितार से सूललित सूर गूंजने लगते, कर गये थोड़े दिन की प्रीती, तब वह एक दिर्ग निश्वास लेकर उठ बैठती, और बाहर निकल कर पिंजरे में चहकते हुए, पंचियों के कलरों में शांती प्राप्त करती, इस भाती अस्वपन तिरोहित हो जाता, इस तरह कई महीने बीट गए, एक दिन राजा हरिश्चन प्रभा को अपनी चित्रशाला में ले गए, उसके प्रथम भाग में एतिहासिक चित्र थी, साम भक्त, जगमल, विर्वर सांगा और दिलेर दुर्गादास विराजमान थे, वाईयों रुदार भीम सिंग बैठे हुए थे, राणा प्रताप के सम्मोग महरास्ट्र केशरी विर शेवाजी का चित्र था, दूसरे भाग में कर्मियोगी क्रिष्ण और मर्यादा प्रतम राम विराजते थे, चतुर चित्रकारों ने चित्र निर्माण में अपुर्व कोशल दिखाया था, प्रभानी प्रताप के बाद बद्दों को चूमा और वह क्रिष्ण के सामनी देर तक, नित्रों में प्रेम और श्रद्धा के आसु भरे, मस्तक जुकाय खड़ी उसके हिर्दय पर इस समय कलुशित प्रेम का भैखटक रहा था, उसे मालूम होता था कि यह उन महापुरुष्ण के चित्रने, उनकी पवित्र आत्माई, उनी के चरित्र से भारतवर्ष का इतिहास गौर्वान भी थे, विर्ता के बहुमुल्ले जाती रत्न, उच्च कोट के जाती इस मारक और गगन भेदी जाती एक तो मुल्धवनी है, ऐसे उच्चात्माओं के सामने खड़े होते उसे संकोच होता था, वह आगे बढ़ी, तूसरा भाग सामने आया, यहां ज्यान में बुद्ध, योगसाधना में बैठे हुए दिख पड़े, उनके दाहिनी श्रास्त्रग्य शंकर थे और दाशनिक दयानन, एक दिवार पर गुरु गोविंद अपने देश और जाती पर बली चड़ने वाले दोनों बच्चों के साथ विराजमान थे, दूसरे दिवार पर वेदान्त की जोती फैलाने वाले स्वामी रामतिर्थ और विवयकानंद शित्रकारों की योगिता एक-एक अव्वय से टपकती थी, प्रभा ने इनके चर्णों पर मस्तक टेका, वह उनके सामने सिर्न उठा सकी, उसे अनुभव होता था कि दिव्याखें उसके दोशित्रिदय में चुभी जाती हैं, इसके बाद तीसरा भाग आया, यह प्रतिभ ये कवी काली दास थे, बाई तरफ गंभीर भाउं से पुर्ण भवभूती, निकठी भरत्री हरी अपने संतोश आश्रम में बैठे हुए थे, दक्षण की दिवार पर राष्ट भाषा, हिंदी के कवियों का सम्मीलन था, सहिर्दय कवी, सूर्टे जस्वी तुलसी, प्रेशव और रसिक बिहारी यथा क्रम विराजमान थे, सूर्दास से प्रभा का आगात प्रेम था, वह समीब जाकर उनके चर्णों पर मस्तक रखना चाहती थी, यह कस्मात उन्ही चर्णों के समोग, सर जुकाए, उसे एक छोटा सा चित्र दिखाई पड़ा, प्रभा उ प्रेशंद्र ने मुस्करा कर पूछा, इस व्यक्ति को तुमने कहीं देखा है? इस प्रशन से प्रभा का हिर्दय काप उठा, जिस तरह अमरिक शावक, व्यात के सामने व्याकुल होकर इधर उधर देखता है, उसी तरह प्रभा अपनी बड़ी-बड़ी आखों से दिवा की ओर ताकनी लगी, तोशने लगी क्या उत्तर दूँ, इसको कहीं देखा है, उन्होंने या प्रश्न मुझ से क्यों किया, कहीं तार तो नहीं गये, हे नारायन, मेरा तब तुम्हारे हाथ है, क्योंकर इंकार करूं, मुह पीला हो गया, दिर जुका कर छिर्ण स्वर में ब कार्टिका के सामने जा रहा था, उमा ने बुला कर इसका गाना सुना था, अरिस्चंद्र ने पूछा, कैसा गाना था, प्रभा के होश उड़े हुए थे, सोचती थी राजा के इन सवालों में जरूर कोई बात है, देखूं लाज रहती है या नहीं, बोली, उसका गाना ऐ आज पुशल नहीं है, पहचत की ओर निरखती हुई बोली, तूरदास का कोई पद था, अरिस्चंद्र ने कहा, यह तो नहीं, कर गए थोड़े दिन की प्रीती, प्रभा की आखों के सामनी अंधेरा चाक्या, सिर घूमने लगा, वा खड़ी न रह सकी, बैठ गई, और हता शोकर बोली, हाँ यह पद था, फिर उसने कलेजा मजबूत करके पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ, अरिस्चंद्र बोले, वह योगी मेरे यहां अकसर आय जाय करता है, मुझे भी उसका गाना पसंद है, उसी ने मुझे यहा हाल बताया था, किन्तु वह तो कहता था कि र अरिस्चंद्र बोले, यह तो मैं पहले ही समझ गया था, कि उन महाशय की चालाकी है, डिंग मारना गवैयों की आदत है, परन्तु इसमें तो तुम्हें इंकार नहीं कि उसका गाना बुरा ना था, प्रभा बोली, ना, अच्छी चीज को बुरा कौन कहेगा, अरिस्चंद से प्रभाका मुखमंडर विक्सित हो गया, परन्तु इन कई महीनों की लगातार कोशिस से, जिस बात को भुलाने में वह किंचेच सफल हो चुकी थी, उसके फिर नवीन हो जाने का भै हुआ, बोली, इस समय गाना सुनने को मेरा जी नहीं चाहता, राजा नहीं कहा, यह मैं निकल गये, प्रभा उन्हें रोक न सकी, वह बड़ी चिंता में डूबी खड़ी थी, प्रिदय में खोशी और रंच की लहरें बारी-बारी से उठती थी, मुश्किल से दस मिनट बीते होंगे, कि उसे सितार के मस्ताने सुर के साथ योगी की रसीली तान सुनाई दी, कर ग में योगी की मोहिनी मूर्ती दिखाई दी थी, वह मस्तानापन वही मतवाले नित, वही नैनाभिरा, देवताओं कासा स्वरू, मुखमंडल पर मंदमंद मुस्कान थी, प्रभा ने उसकी तरफ सहमी हुई आखों से देखा, एका एक उसका हिर्दय उचल पड़ा, ये आख गंठ से बोली, प्यारे प्रियतम, राजा हरिस्चंद को आज सची विजय प्राप्त हुई, उन्होंने प्रभा को उठा कर छाती से लगा लिया, तोनों आज एक प्राण हो गए, राजा हरिस्चंद्र ने कहा, जानती हो मैंने यह स्वां क्यों रचा था, गाने का मुझे स सदा से व्यसन है, और सोना है तुम्हें भी इसका शौक है, तुम्हें अपना हिर्दय भीट करने से पहले एक बार तुम्हारा दर्शन करना आवश्यक प्रतीत हुआ, और उसके लिए सबसे सुगम उपाई यही सोच पड़ा, प्रभा ने अनुराग से देखकर कहा, योग प्रदाता कौन होगा, अभी आप सुन रहे थे, मुन्शी प्रेमचन जी के लिखी कहानी धोखा